पूर आवर श्टूडे न्यूज में आपका स्वाधत है मैं हूँ आपके साथ विपुलपांट जौनपूर के चंदवक में 12 वर्सी मासुम की मौत कामा मुलाज चामनी आया है अब बता जे कि लोगों का रूफ है कि बालक की हत्या की गई है क्या है पूरा मामला यह देखते हैं है रिपूर्ट जौनपूर के चंदवक ठाना च्छेत के अंतरगत पत्रहिचो की इलाके में एक 12 वर्सी बालक की संदिक परिस्तितियों में मौत हो गई है कुछ लोगों का कहना है कि उसकी हत्या की गई है बता जा रहा है कि छोटू राजबर पुत्र दूखी राजबर बारवर्स निवासी पत्रहरी बाजार अपने दो अन्यमित्रों के साथ निमंतर खाने के लिए बेती रात उसी के ही गाओं के मुन्ना दिछित के हाँ पर रात में गया था वही निमंतर खाने के बाद सौस के लिए गया उसके बाद जब वो नहीं लोटा तो उसके दोस्त खोजबिन करने लगे बहुत खुजमिन करने के बाद जब वही पर बालू की रेद पर वह अच्यत अवस्था में पड़ा मिला जिसके बाद दोस्तों ने आनन फानल में उसे उठा कर उसके घर ले गए जहाँ पर परिजनों ने उसे तत्काल सामुदाई स्वास्तकेंद डो भी ले गए हास्पीटल पहुचने के बाद डाक्टरों ने बताया कि इसकी मौत पहले हो चुकी है जिसके बाद परिजन सुबदा हसंसकार के कारिकम कर रहे थे किसी बीच पुलिस को सूचना दे दी गई पुलिस मौके पर पहुचकर सौकु कबजे मिले कर पोश्टमाडम के लिए भेज दिया इस बापत थाना ध्यच चंदवाक ओम नाराण सिंग से बात की गई तो उन्होंने बताया कि बच्चे की मौत हुई है लेकिन हत्या या किस अन्य प्रकार की मौत है यह पोश्टमाडम के बाद ही पता चल सकेगा उसके सीने पर चोट लगने की बात भी सिकाज देखें यह कल रात को एक कोई बरात आई थी और इसके बाद में ऐसी सूचना आ रही है पुछ प्रतमदर्ष्टिया कुछ विवात का मामला बताया जा रहा है इसमें मौके परटीन पहुशी है साथ में अव्योग पंजीकत किया गया है अब आगे इसमें विदिक जो कर भाई हो कि जागा है जानपूर से 24-hour studio news के डिये पुछ पंदिसिंग की रिपोर्ट